अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हम लेके आए हैं सिर्फ दो kache aloo से बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही जायकेदार नाश्ते की रेसिपी, जो एक बार हम बनाकर अगर खा लेंगे इसको तो बार-बार बनाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट है और बहुत ही कम सामान में बहुत ही झटपट हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने दो kache aloo लिए हैं, इनको हमने छीलकर कद्दूकस कर लिया है। इनको हमने दो से तीन पानी अच्छे से धो लिया है। देख सकते हैं हमारा जो आलू है वो बिल्कुल नहीं काला पड़ा है। अगर आप इसको अच्छे से धोकर ले लेते हैं तो फिर ये काले नहीं पड़ेंगे। इनके पानी को हमने अच्छे से निचोड़ दिया है, पानी इसमें बिल्कुल नहीं है। अब इनको हम एक बड़े बर्तन में डालेंगे। आप देख सकते हैं हमने इनको एक बड़े कटोरे में ले लिया है। अब इनको हम जो है इसमें हम डालेंगे दो चम्मच जो है वो कॉर्नफ्लावर, जिसको हम आला रोट भी कहते हैं। हमने यहाँ पर दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल दिया है। हाफ चम्मच यानी आधा चम्मच हमने इसमें मिर्ची पाउडर डाल दी है गाइस। अब यहाँ पर हम डालेंगे हाफ चम्मच जो है वो हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। इसमें हाफ चम्मच सिर्फ हमने धनिया पाउडर डाला है गाइस। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे साबुत जीरा। तो यहाँ पर हम हाफ चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। स्वाद के अनुसार यानी हस्ब जायका इसमें हम नमक डालेंगे। उसके बाद में इसमें हम अपने ज़रूरत के मुताबिक हल्दी पाउडर डालेंगे। देख सकते हैं हमने हल्दी भी डाल दिया है, नमक भी डाल दिया है। अब इसमें हमने साबुत जीरा भी डाल दिया है गाइस। अब क्या करेंगे, अब इसमें हम डालेंगे गाइस जो है वो मिर्ची पाउडर। यहाँ पर देख सकती हैं गाइस, सॉरी गाइस, हमने यहाँ पर कुटी हुई हरी मिर्च डाली है, मिर्ची पाउडर हमने पहले डाल दी थी। तो अब इनको हम क्या करेंगे, बढ़िया से चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को हम बढ़िया से चम्मच से मिला लेते हैं, एकदम जो है अच्छे से मिलाना है। तो नमक पाकर हमारा जो आलू है उसमें से पानी निकलेगा। तो पानी को हमें कैसे जो है क्या करना है वो भी हम आगे आपको बताएंगे। तो देख सकते हैं सारी चीज़ों को हमने बढ़िया से मिला लिया है, एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। देख सकते हैं चम्मच की मदद से हमें सारी चीज़ों को बढ़िया से मिला लेना है। गाइस ये जो नाश्ता है ये बहुत ही बेहतरीन नाश्ता है और बहुत ही कम सामान में घर की ही चीज़ों से बनकर झटपट तैयार हो जाता है। आप इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, सुबह के ब्रेकफास्ट नाश्ते में, शाम की छोटी-मोटी अगर हल्की-फुल्की भूख हो तो उसमें भी बना सकती हैं। फटाफट इसको बना लीजिए, बिल्कुल टाइम नहीं लगते हैं। अब यहाँ पर जो हमारे आलू से पानी निकला है इसको हम जो है इसमें हम डालेंगे। इसको सोखने के लिए हम यहाँ पर दो चम्मच जो है वो चने का बेसन डाल दिए हैं।
यहाँ पर आप सूजी भी डाल सकते हैं, गेहूँ का आटा भी डाल सकते हैं। अगर बेसन है तो फिर बेसन ही डाल दीजिए, हमारे पास बेसन था इसलिए हमने यहाँ पर बेसन डाल दिया है। अब बेसन डालकर भी हमने सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अच्छे से मिक्स करके हम इनको साइड पे रखेंगे। उसके बाद में हमने यहाँ पर हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च को पहले छोटे-छोटे टुकड़े में इस तरीके से कट करेंगे। उसके बाद में बीच से हरी मिर्ची को फाड़ देंगे और फाड़ने के बाद में उसके बाद में हम इसको क्या करेंगे, हम अपने मिश्रण जो हमने बना के रखा है अपनी रेसिपी बनाने के लिए उसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने हरी मिर्ची को डाल दिया है और हरी मिर्ची डालकर हमने इनको बढ़िया से मिला लेना है। देख सकते हैं यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है गाइस। अब इसमें हम थोड़ा सा फ्लेवर और अच्छा लाने के लिए, टेस्टी बनाने के लिए इस रेसिपी को थोड़ा सा इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने हरा धनिया भी डाल दिया है गाइस। तो हरे धनिया को डाल के हमने सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है, मिला लिया है एकदम बढ़िया से, देख सकते हैं। अब एक तरफ गैस से हमने पैन रख दिया है। पैन में हमने थोड़ा सा तेल डाला है, सिर्फ दो चम्मच, देख सकते हैं बड़े चम्मच से हमने दो चम्मच डाला है गाइस। यहाँ पर इस रेसिपी को बनाने के लिए ज़्यादा तेल की हमें ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही कम तेल में ये रेसिपी हमारी बन जाती है, ज़्यादा तेल भी नहीं सोखता है। अभी आप देखते रहिए। तो गाइस जब तक मैं इनको डाल रही हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आप लोग वीडियो देख लेते हैं लेकिन आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक कर दें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले। तो गाइस अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से वीडियो देखने के लिए। यहाँ पे हमने चम्मच की मदद से देख सकते हैं अपने जो रेसिपी है, नाश्ते हैं, उनको हमने अच्छे से फैला दिया है। देख सकते हैं सर्कल कटिंग में, यानी गोल गोल। हमें यहाँ पे किसी चीज़ का ऐसा नहीं कि हमें ये शेप देना है वो शेप देना है। देख सकते हैं चम्मच की मदद से ही हमने इनको आसानी से फैला दिया है। और फैलाने के बाद गाइस अब इनको हम फ्राई कर लेते हैं। ये बहुत ही crispy और बहुत ही करारे बनते हैं। तो यहाँ पे हमने जो कॉर्नफ्लावर डाला है, अरारोट डाला है, इससे जो हमारा नाश्ता है ये बहुत ही crispy बनेगा। और देख सकते हैं कितने आसानी से ये पलटी भी हो जा रहा है। आप देख सकते हैं बहुत ही झटपट ये हमारे नाश्ते जो है ये पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल समय नहीं लेते हैं। तो वापस से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या ये रेसिपी आप लोग ने बना के खाई है। अगर नहीं खाई है तो प्लीज़ बनाएं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस है। आपके बच्चों से लेके बड़े तक को सबको पसंद आने वाले हैं।
और अगर अभी तक आप लोग ने हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से वीडियो देखने के लिए। आपको हमारे चैनल पर इसी तरीके से बहुत सारी वीडियो रेसिपी मिल जाएगी, आप आकर देख सकते हैं गाइस। हम जो भी बताते हैं आप लोगों को वो बहुत ही आसान रेसिपी बताते हैं और घर की ही चीज़ों से आप लोगों को बनाना बताते हैं। जो हम अपने घर में अपने घर की ही चीज़ों से बनाते हैं वही हम आप लोगों के साथ शेयर भी करते हैं। तो गाइस ये हमारा हक है और आप लोगों का फ़र्ज़ है कि अगर आप लोगों के साथ मैं वीडियो को शेयर करती हूँ, लाती हूँ तो आपका एक रुपया नहीं लगता है गाइस। प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि ये रेसिपी आप लोग हमारी कहाँ से देख रहे हैं। और चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से रेसिपी देखने के लिए। तो देख सकते हैं आप लोगों से बातें करते करते हमारी जो रेसिपी है वो भी तैयार हो चुकी है। हमने इनको एकदम crispy करारा जो है वो फ्राई कर लिया है। हमारी जो रेसिपी है इसका कलर आप देख सकते हैं, लुक कितना प्यारा कितना खूबसूरत आया है गाइस। और देख सकते हैं इतने से तेल में हमने इनको बनाकर तैयार कर लिया है। तो, तो चलिए इसी तरीके से बाकी का भी बना लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमने दो आलू से पूरे परिवार के लिए नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। आप भी इसी तरीके से बनाइए, बहुत ही आसानी से बहुत ही झटपट ये हमारी जो नाश्ते की रेसिपी है ये बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे हमने जो हमारे पास बाकी का जो बचा था उसको भी हमने इसी तरीके से पैन में डाल दिया है, देख सकते हैं। और इनको डालकर हम अच्छे से उसी तरीके से फ्राई करेंगे जैसे कि हमने पहले किया था। तो देख सकते हैं हमने डाल दिया है सारे बैटर को अपने पैन के अंदर। और चलिए अब इसको फ्राई कर लेते हैं उलट पलट कर। ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, समय बिल्कुल नहीं लेता है गाइस ये नाश्ता पकने में। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने इनको उलट पलट कर बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं गाइस। ये बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे हमने सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए सेव करके इसको दिखाती हूँ। देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यूनिक और बहुत ही चटपटी हमारे नाश्ते की रेसिपी दो आलू से बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कलर भी इसका लुक कितना प्यारा आया है, कितना खूबसूरत है कि देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। तो आप लोग इसको कब बना रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही स्वादिष्ट है। एक बार इसको बनाकर देखिए गाइस, हर रोज़ बनाने पर मजबूर हो जाएंगे। बहुत ही कम सामान में बहुत ही झटपट हमारी रेसिपी जो है वो बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए गाइस इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए वापस से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट में प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दें। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से वीडियो देखने के लिए। तो चलिए गाइस फिर मिलेंगे इसी तरीके से नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।